आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं इम्यारे लिखतास के बारे में यूकि इंपॉर्टेंट इंकर है फिलॉसफी आफ साइंस की मेरी प्लेलिस चल रही है तो अल्डेडी में काल पाप पर था। मस्कून पॉजिटिविजम पॉस्ट पॉजिटिविजम इस सब कवर कर आज पाच की हूँ डिस्क्रिप्शन में लिंक मल जाएका आप देख लेना तो वह सारे थिंकर्स आप कवर करके जाना क्योंकि यह कुछ ऐसे थिंकर्स है जो आज कल पूछे जा रहे हैं और हम इन इन इंग्नोर कर देते हैं इसे आज हम पढ़ेंगे एमेरे लिखतास के ब पढ़ेंगे लेकि तूड़ा पॉइंट भी पढ़ेंगे कि कहां से कोशन आते हैं अगर कोशन आ जाए तो मारा गलत नहीं होना चाहिए तो लेस्स बिगन आवर वीडियो और स्टार्ट करते हैं आज का लेक्ट्चर और वीडियो तिल दे एंड क्योंकि में पीवाई की उसकी कराऊंगी और बीच बीच में जो इंपोर्टन टॉपिक्स होंगे जांसे कुशन मनते हैं वह भी कराती जाओंगी तो कोई भी पार्ट्ल वीडियो का मिस्स मत करना ठीक है सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो एमेरे लेकातौस की थिंकिंग को समझते हैं उनका कंसेप समझना भी उतना ही इंपोर्टन है जितना अकैडमिक पॉंट व्यू से हमें कोस्टन देखना तो पीवाई क्यूस भी तो देखेंगे बट यह देखते हैं साइंस हैस रशनालिटी अकॉर्डिन तो एमेरे लेकात मौन सकता है क्यूकि साइंस को तो फॉल सफाइ भी किया जा सकता है अगर साइंस मेरी प्रसिपाए नहीं होती ऐसा कुछ लोग बोल रहे थे तो वह इसी एरा में आते हैं पोस्ट कुहान एरा बोलते हैं जो थो मंस को बाद अरा शुरू हुआ था तो उस एरा में आते हैं वो बोलते हैं कि उनका मेन एम होता है हमेरे लगता उसका है कि रीजन को रिस्टोर करना in scientific progress and accept science as an approximation to reality और वो बोलते हैं कि हम सब को science को एक reality के context में accept करना चाहिए कि जितनी reality सच है उतना ही science भी सच है ठीक है then second point उनका वो क्रिटिसाइज करते है पॉजिटिविस्ट को और काल पॉपर को specially and वो बोलते है there is no final verification or falsification in science कि काल पॉपर के आपको पता है theory of falsification तब ही मैंने बोला कि आप पहले वो videos देख लो तो theory of falsification जो काल पॉपर की थी उसको कौन क्रिटिसाइज कर रहे है M.R. Lekathos तो इससे P.Y.Q. आ रखा है और इससे question भी बहुत अच्छा बन सकता है कि काल पॉपर के theory of falsification को किसने क्रिटिसाइज किया था तो किसने क्रिटिसाइज किया था M.R. Lekathos ने क्रिटिसाइज किया था Then scientists can also be wrong वो बोलते हैं कि हाँ Scientists भी गलत हो सकते हैं वो भी गलतियां कर सकते हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप पूरी की पूरी theory को ही falsify कर दो Science को ही falsify कर दो ठीक है तो वो इस पात में मानते हैं कि हाँ scientist गलत हो सकते हैं वो भी गलतियां कर सकते हैं तो यह भी उनकी मैने thinking समझाने के लिए आपको यह line लिख दी Then fourth point There are no rational methods to guarantee scientific truths और वो यह भी मानते हैं वो ज्यादा कट्टर scientist भी नहीं थे कंटर भी नहीं थे कि वो science को बहुत अच्छा ही बाने हाँ वो rational है, reason है उसमें reality के मतलब close है science वो सब ठीक है पर वो बोलते थे कि There are no rational methods to guarantee scientific truths तो हमें scientific truth का पता लगाना है अगर हमें पूरी सच्चाई तक पहुचना है ठीक है यह कोई भी rational method नहीं होता So next, introduce the concept of research program यह important, very very important PYQ आ रखा है कि research program का concept किसका है तो किसका है, इस मैरे Lekatos का है और उन्हें research program का concept किसके against में दिया था तो यह भी आप रखो, याद रखो कि research program का जो concept है उन्होंने Thomas Koon का जो concept था paradigm shift का उसके against दिया था आपको paradigm shift नहीं पता था वीडियो में देख सकते हो पिशली वीडियो में बहुत अच्छे समझाया है जादा लबी वीडियो भी नहीं है I guess 9-10 मिनिट का यह वीडियो है Thomas Koon का paradigm shift का concept जो था उसके against में इस मेरे Lekatos लेकर आते है अपना concept research program का तो research program, research program दो तिन बारी बोलो मन में और याद रखो कि ए मेरे Lekatos का है He argued that science is only governed by and only one paradigm तो वो बलते हैं जैसे कि Thomas Koon बोलते था कि paradigm shift आते हैं एक एरस हम दूसरे एरा में जाते हैं ठीक है तो बोलते था ऐसा कुछ नहीं होता एक ही paradigm होता है normal scientific phase में जो एक scientific phase होता है हमारा उसमें सिरब एक ही paradigm होता है ऐसा नहीं एक ही paradigm shift आएगा और multiple paradigms emerge होंगे नहीं एक ही paradigm होता है तो ये keyword याद रख लो कि according to मेरे Lekatos इससे भी question बन सकता है बहुत important कि कौन एक paradigm की बात करता है अब आप paradigm बढ़ सुनते ही आप सोचोगे कि अच्छा paradigm की बात हो रही है तो Thomas Koon होगा पर नहीं अगर वन paradigm की बात हो रही है कि सरफ एक ही paradigm होता है जो science को गवर्न करता है तो उसका मतलब हापे बात हो रही है Lekatos की ठीक है then might be my pronunciation can be wrong so avoid that पर लाका तौस ही बोलते हैं जातक मैंने सोना इनको while development continue within a paradigm अब यह Thomas Koon के response में ही यह बोल रहे है कि जैसे जैसे paradigm के साथ development बढ़ती जाती है ठीक है एक paradigm है एक era है ठीक है उसमें development continue है तो जैसे जैसे development होगी उस paradigm में वैसे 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 competition बढ़ेगा competition किसमें बढ़ेगा competition between alternative paradigm also continues ठीक है तो वह बोलते हैं कि alternative paradigms में भी competition बढ़ता रहेगा alternative paradigm मतलब यह एक paradigm है यह paradigm और यह उसके alternative मतलब उसी का supplementary एक और paradigm है paradigm B ठीक है अगर यह नहीं तो भी paradigm बीज़ कर सकते है मतलब एक alternative ले सकते है उसका तो इनके बीच में आपस में भी तो competition बढ़ेगा ना तो वैने paradigm बहुत अच्छे से समझाया है तो आप तो अच्छे से समझाया है तो थामस कुन में देख लेना then बात करते हैं next even if different theories are used in research program अभी यह बहुत important concept है मेरे लेकता उसकार जो कि वो research program में दो components की बात करते हैं ठीक है hardcore की और protection belt की तो अभी हम पढ़ेंगे तो even if different theories are used in research program अगर एक research program में जो कि उनका famous concept है और यह कौनसी book में उनने दिया था वो भी मैं बताऊंगी तो अगर different theories है और कोई भी हम research कर रहे हैं एक research program में हम different theories का use कर रहे हैं these theories have common and unchangeable core तो उस case में क्या होता है यह जो theories होती है research program होता है एक उसमें core होता है एक protection belt होती है ऐसा ठीक है जैसे core है इसके आसपास protection belt है ऐसे ठीक है तो यह जो core है वो कभी भी change नहीं होगा अगर आपको यह पूरी theory है माल लो ठीक है यह पूरी theory है उस theory का theory कोई वो research program बोल रहे है तो यह core है core में कभी भी change नहीं आएगा जो protective belt होगी इसके आसपास की उसमें आप changes ला सकते हो पर core में कोई change नहीं आता हो क्योंकि जो core होता है यह common unchangeable core होता है ठीक है यह जो theories होती है common theories से मिलके बना होता है तो there is a protective belt around this core which is a surrounding defensive set of ad hoc hypothesis ठीक है और ad hoc hypothesis के लावब अगर आड़ता है word auxiliary hypothesis तो यह भी किसका है MRL eckathosk है तो यह दो-three key words है आप याद रख लो auxiliary hypothesis आए, ad hoc hypothesis आए, protection belt यह protective belt की बात हो या core की बात हो ठीक है और core यह research program के अंडर यह सारी keywords MRL eckathos ने दिये थे ठीक है यह जो बोलते है कि जो protection belt है जो core के आसवास होती है वो एक defense की तरह काम करती है जो कि हमारी जो main theory है जो core है जो theory का क्रक्स उसको बचा के रखती है ठीक है और इसलिए हम इसको ad hoc hypothesis बोलते है चेंज हो सकती है but time तो जैसे यहां पर इसको और अच्छे से explain किया हुआ है मैंने लिखा है यहां पर this core is preserved during research जब भी हम कोई research कर रहे होते हैं तो हमारा जो main topic है जिस पर हम रिसर्च कर रहे हैं उसको तो हम नहीं change करेंगे ना वह तो वैसे रहेगा तो आप मालों वो core है ठीक है लेकर उसके आसपास जो protection belt हमने बनाई है और चीज़े जो मने डिमेंशन जोड़े उस topic के आराउंट कोई हमारे पास नहीं problem आगए उसको solve करने के लिए हमें उसको चीज़े को क्या करना पड़ेगा अब बात करते हैं next when theories are inaccurate तो अब यह बहुत very very important यह मेरे लिगके तौस की thinking को समझने के लिए यह बहुत important point है वो कहते है कि अगर कोई theory यह काल पापर के अगेंस्ट में एक तरीके से वह यह point बोल रहे है ठीक है काल पापर की theory of falsification दी उसके के against बोलते है कि theory से अगर कोई पाल्य ओड़ी गलत साबित हो गई falsify हो गई inaccurate ने के लिए तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप उसको पूरी तरीके से पूरी को खत्म करें से अच्छा है जो चीज आपको थिए गलत लगी जो चीज फाल्सिपाइब हुई है ठीक है तो उसके अगर वो बोलते हैं कि कोई भी थिए तो accurate नहीं होती अगर हम सारी थिए इसको एक करके और फॉल्सिपाइब करते रहेंगे और डिसकार्ड करते रहेंगे तो यह से तो कोई भी साइंस बचेगा ही नहीं साइंस जैसी कोई चीज बचेगी नहीं कि अकर सारी थिए तिसकार्ड हो गई अगर कोई फॉल्सिपाइब करना उसकी जगह अगर कोई फॉल्सिपाइब हो गई है तो आप उसमें करेक्शन कर दो ठीक है अदर्वाइस जो साइंस का स्थेत्व है वो खतम हो जाएगा और यह इसके अलावा यह जो पीवाइक्जाम पारिंट अपुर्टेंट है वो है म मॉब साइकोलोजी मतलब क्या जो सब बोलते हैं वही साइंस भी बोलने लग गई है कि मॉब मतलब क्या होता है मासिस तो जो मासिस की साइकोलोजी है और मासिस से खटके नहीं सोच रही है साइंस को हमने जो मासिस ने बोल दिया जैसे बहुत सारे लोग सोचते थे कि VR is flat एंड साइंट को किस से डिटूघ चरदी है pop psychology से तदी यह एकında डिया मैं अधार को समझाने के लिए पॉइंट बता तीया माँप सैकलोजी जो है साइंस और यह साइंस है जो साइंस अधार न conse consider computerिसमइ फॉच्क्येशं पर करना काल्स कुन्स कुन का गड़ कि century of science का को इस वह संविकांस पहões को Wednesday घृकर करने में नेक पर आपको यह पर दिखा दिया जितना वी ने पड़ाया ना मैंने प्ड़ाया ना वसीकी एक तरीके से चाहते हैं थोड़ी सी डिटेल में सिरफ एक बार ही हम गो थू कर लेंगे एक बार ही पढ़ लेते हैं सिरफ इसको ठीक है तो कुन थौट देर वस नो साइन्टिफिक मेथड तो रॉब यह था था को लगता था कि कोई भी साइन्टिफिक मेथड नहीं होता बट डाइज़न्ट मैटर बिकॉस वी कुड रस्ता स कम्हां अवह स्टेटमेट कर सकते हैं क जाये कोई सेंटि Track soulagं कर ना है लेक तो किसal कर सकते हैं तो मैंने आपको बताया भी ठीक है वह इस्टिय आप साइंस को प्रिजर्व करना चाहते थे और उसके बारे में बहुत सीरियसली वह बात करते हैं बट रिस्टोर दा रोल आफ रिजन अर में अर्ट इन साइस और रडिय हम पर चुके है कि साइंस में वह रीजन को वापिस ल साइस तो कर रहे हैं पर उनका में मकसद ही है कि दोनों के जो प्रोचेज उनको मैं एक जगा ले आऊ और अपनी नहीं थियोरी तो इसलिए वह रीजन को यूज करते हैं तो साइंस को साइंस की स्ट्री को समझने के लिए हिस्ट्री ऑफ साइंस समझने के लिए वह रीजन क इस वी पड़ रियुस करते हैं कि अज़ें इंपोर्टेंट नीए कि अपर्डुर्टेंट होगा बता तहुगी अच्चरी ऑठी ब्धूट्विन पैरेड़ाइम रिसर्श्ट प्रोग्राम्स अब इसर्ट्वर्ण एम Hare Lakathauska है परेडायम श्रिफ Thomas School का है मैंने research programs can exist simultaneously in a gaming field सही बात है एक ही field में एक ही जगापे पहुत सारे research programs, में कर सकते हैं ठीक है, बट with paradigms there can only be one लेकिन paradigm हमेशा सिरफ एक होता है paradigms उसे monolithic होते हैं, homogeneous होते हैं यह भी आप point जात कर सकते हो कि according to Emeril Ekatoze paradigms are monolithic and homogeneous research programs have two major components अब this very point is very important यह हैं जो मैं आपको भी बता चुकी हूं बस एक बार ही हम अलग से थोड़ा से डीटेल में पढ़ रहे हैं तो दो मेजर पाइंट होते हैं हाट कोर होता है इक इतका प्रोटेक्टिव वेल्ट होता है हमने पढ़ लिया protective belt जो होता है एक bridge का काम करता है that connect the core to the world at large जो protective belt ऐसा होता है जो core को world से चोड़ के रखता है ठीक है अगर protective belt है तो यहां पर world है हमारा तो यह protective belt हमारे को किस से चोड़ेगी core से link करेगी इसमें example दे रखा है कि जैसे core हो गया हमारा evolution जैसे हमारे हम ऐसा common ancestor ऐसा evolved हुए न अपने ancestor से तो evolution हमारा core हो गया ठीक है उसमें थोड़ा सा modification आया जैसे हम पढ़ते है आदी मानम वाला concept कि पहले हम बंदर थे फिर इंसान बने फिर हमारे दो पैर आये थे ठीक है पहले हम चार पैर पर चलते थे फिर दो पैर तो यह पूरी क्या evolution की थी हो रही है तो ठीक है थी क्या है हमारा core और इसमें जो belt होगी हमारी जो protection belt होगी वह क्या होगी हमारी natural selection and species relation कि यहाब हमार को nature बंदर से इंसान बने तो वह natural selection था जा जा पर मतलब सर्वाइवल फिट्टेस का कॉंसेप्ट आ जाता है तो वह हमारी क्या है पैल्टो यहापको दिख रहा है यहापको दिख रहा है यहापर हाड कोर है है claims and reason ठीक है यहापर हमारे reasons आ गए यहापर यह जो arrow दो नीचे उपर बने है वह हमारी protective belt है जिसको evaluation process भी बोलते हैं यह दिख रही होगी evaluation process बोलते हैं यहापर लिखा हुए negative heuristics और यहापर नीचे वाले में लिखा है positive heuristics ठीक है और यहापर वही नीचे तो इसका जो research program था उन्होंने paradigm के अग्यांस दिया था तो वह paradigms की similar था लेकिन उसके कुछ-कुछ differences थे ठीक है similarities भी important है paradigm और research program में क्या-कैस similarity थी थी था थामस कुन का concept और इन के concept में क्या similarity थी वो पढ़ लेते हैं बोद guide and direct scientific question, experiments and interpretation of data दोनों ही paradigm की बात करो रिसर्च प्रोग्राम की बात करो वहमें scientific questions के बारे में बताते हैं experiment के बारे में data को interpret कैसे करना है वो बताते हैं दोनों ही historical identities जो over time change होती हैं दोनों ने ही anomalies को डवलप किया है यह important है पीवाई क्यू अनेमलीज को डवलप किया है मेरे लिकतौस रिसर्च प्रोग्राम वदब थॉमस कून ने भी और मेरे लिकतौस ने भी और उनके साथ कैसे deal करना है वो भी हमें बताया है अनेमलीज में आपको बता दिया था irregularities या जब minor changes आते हैं सोसाइटी में तो इसको अनेमलीज भूलते हैं that is solving them हमें कैसे इनको solve करना है इग्नोर करना है या फिर उनको accept करना है या फिर उसको paradigm या प्रोग्राम से अनेमलीज को हमें इस तरीके से डवलप करते हैं कि हमें हमारे उपरे कि हुने अनेमलीज को कैसे यूज करना चाते हैं solve करने के लिए, ignore करने के लिए, accept करने के लिए या अनेमलीज करने के लिए then यह हो गई हमारी similarities अगला point है theory of scientific change must account for change within and between paradigms that is very very important question can be framed from here कि जो लेकतोस हैं वो बात करते हैं within the paradigm and between the paradigms हमें scientific change की जो theory है उसमें हमें change लाना पड़ेगा scientific change की theory में वो बोलता है कि हमें paradigm की within भी change लाना है paradigm का मतलब program ही हो सकता है और दो paradigms के बीच में भी change लेकर आना है विदिन तो लाना है उसके अंदर तो लाना है लेकि उन दोनों के बीच में हमें changes लेकर आने हैं कि एक paradigm से दूसरे paradigm में क्या change है वो भी हमें बताना है क्योंकि आपको पता है Thomas Koon को किस बात पर क्रिटिसाइस किया गया था जब मैं आपको पड़ा रही थी इसी बात पर क्रिटिसाइस किया गया था कि जो एक paradigm है वो दूसरे paradigm से बहुत अलग है उनका आपस में कोई लिंकी नहीं है ठीक है तो वैसा change within research program change should be made to the protective belt तो यह मैं आपको बता दे कि change हमेशा protective belt में आएका कभी भी हार्ड कोर में change हम नहीं ला सकते ठीक है the core isn't subject to falsification तो वो बोलते है जो कोर है ना हमारा कोर वो कभी भी falsify नहीं हो सकता है इसलिए खाल पापर को क्रिडिसाइस करते है कि हमारा course जो कोर होता है ठीक है research program का यह paradigm का को उसको फालसिफाई नहीं कर सकते है उसके protective belt को फालसिफाई कर सकते है ठीक है all research program face anomalies हर जैसे वो बोलते हैं कि scientist भी sign है उनसे भी गलतिया हो सकते है उनसे गलतिया होंगी तो ठीक है गलतिया में theory में गलतिया निकलेंगी गलतिया निकलेंगी तो उन्हें modify भी करना पड़ेगा तो इसका मतलब है थोड़े की falsify कर दो what matters most according to lackathos is not how well a theory fits the data lackathos के लिए important निये कि theory कितना हद तक data में fit होती है उसके लिए important है all programs fail to fit the data to some degree तो वो मानते हैं कि सारे programs कुछ न कुछ किसी न किसी हद तक चाहिए आप कितना ही अच्छा program या किस नहीं अच्छी theory बना लो वो कहीं न कहीं fail होई जाती है वो पूरी तरीकी से कभी भी perfectly fit नहीं हो सकती हमारे data में हमारी observation में ठीक है यह data या फिर रिसर्च में a high degree of failure to fit में just mean this programs mean been subject to more scrutiny than others सिरफ इसका मतलब इतना ही है कि अगर आपके data fail हो रहा है ठीक है आपके program में कोई failure आ रहा है तो बस इसका मतलब इतना ही है कि आपका जो program है दूसरों के मुकाबले थोड़ इसे उसमें ज्यादा गलतिया है और कुछ नीज का मतलब यह कि आपके फॉलसिफाई कर दू के पूरा last point the idea that something can matter more than fitting the data would have baffled the positivist तो इस idea ने किसको पॉजिटिविस को क्या किया है थाफल किया है तो फेमस देख लेते हैं इनकी last question यह पीवाइक्यूस हैं तो पीवाइक्यू में एक बुक्स आई हुई है और तो इसी बुक जो पहली बुक है the methodology of scientific research program इसी बुक में रिसर्स प्रोग्राम का concept दिया था तो इसके नाम में ही research program आ रहा है तो अगर आपको याद हो कि research program में रिसर्स प्रोग्राम का concept में रिसर्स प्रोग्राम वर्ड आ रहा हो जिस बुक में वो भी किसी होगी मेरे लेकाताउस की होगी तो इसका पूरा बुक का नाम है the methodology of scientific research program proofs and refutation the logic of mathematical discovery अच्छा most of the cases में जहाँ पर mathematical term आ रहा है किसी बुक में तो वो मेरे लेकाताउस ही mark करके आ जाना है इसकी एक और बुक है उसमें भी mathematician की उपर ही है कि मेरे लेकाताउस थे हों mathematician थे और communist भी थे तो इसलिए आपको याद रखना ठीक है the proofs and refutation proof and refutation criticism and the growth of knowledge भी मेरे लेकाताउस की है criticism and the growth of knowledge तो यह आपके questions हो गए आज के उसरा question देखते है so next question which of the following philosopher of science was introduced by Kenneth Waltz to international politics Kenneth Waltz ने आयार में किसको इंट्रड्यूस किया था philosophy of science से निकालके वो तब वो philosophy of science के thinker थे लेकिन Kenneth Waltz ने उनको आयार में इंट्रड्यूस किया था अपने मतलब वर्क में आयार में यह मेरे लेकाताउस की बात की थी तो यह भी आप याद रखना पीवाइक्यू कि ठीक है तो आपको आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में